Tata consumer products limited, आज इस स्टॉक के बारे में हम चर्चा करेंगे। काफ़ी कमेंट्स आए टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में। अगर कुछ हाल फिलहाल जो समाचार मैं आपको बताने की कोशिश करूं तो पहली चीज़ तो हम इस पे नंबर्स वगैरह पे चलें, इनके बिजनेस पे चलें, कुछ जो समाचार हैं उनके बारे में जानना अत्यावश्यक है। देखिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, formerly known as Tata Global Beverages Limited, इसको जो है नया मैनेजमेंट या फिर एक तरीके से कह सकते हैं जो कोरोना वायरस के दरमियान, जो महामारी के दरमियान जो इस कंपनी में बढ़ोतरी देखी गई, क्योंकि काफ़ी जो इनके प्रोडक्ट्स हैं लाइक टाटा संपन्न, जिसके अंतर्गत मसाले, खाने पीने के दाल्स, ये सारे जो प्रोडक्ट्स हैं उसके तहत जो भयानक बिक्री हुई, इस कंपनी को लगा क्यों ना हम इस तरफ ज़्यादा फोकस करें ताकि एक बढ़िया एफएमसीजी कंपनी जो है खड़ी की जा सके। उसी का परिणाम ये हुआ कि काफ़ी कंपनी की जो है सेलिंग हुई अच्छी खासी। और उसके पश्चात जो इसमें कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि अभी जो निफ्टी फिफ्टी है उसमें गेल को ये रिप्लेस करेगी, जैसा कि यहाँ पे समाचार है, Tata Consumer to replace GAIL in Nifty fifty from March thirty first को। और अगर आप देखेंगे जो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड जो कंपनी है, इसकी जो market कैपिटल है करीब 57,445 करोड़ की है आज की डेट में। जो भी और भी एफएमसीजी कंपनियां लाइक आईटीसी हो गई, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो गया, नेस्ले इंडिया हो गया, या और भी जो है डाबर वगैरह हैं, ब्रिटानिया इंडस्ट्री हो गई, तो ये जो कंपनियों के मुकाबले अगर आप market कैपिटल देखेंगे तो अभी बहुत ही कम है, उनका बहुत ज़्यादा है। Tata Consumer Products is a focused consumer products company uniting the food and beverages interest of the Tata Group under one umbrella. तो इस प्रकार से बहुत लंबा इनका लेख है, मैंने पूरा पढ़ा तो यह समझ में आया कि जो मान लीजिए कि कुछ प्रोडक्ट्स जैसे कि जैसे स्टारबक्स हैं तो उसमें इनकी हिस्सेदारी है जॉइंट वेंचर के तहत। और दूसरा जो समाचार है, Tata Group seek CCI not to acquire Big Basket, Competition Commission of India's approval. Tata Group has sought Competition Commission of India's approval on its deal to buy a majority stake in Big Basket. Big Basket जैसा कि आप समझ सकते हो कि ऑनलाइन जो ग्रोसरी के सेलर है, बहुत बड़ी कंपनी, बहुत बड़ा मार्केट शेयर इनके पास, तो टाटा इनके जो है कुछ परसेंट एक्वायर करना चाहती है ताकि इसके माध्यम से भी जो है अपने प्रोडक्ट्स की सेलिंग कर सके। आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं LTS में। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। पी रेशियो इसका 79 का, इसका स्टॉक प्राइस अभी चल रहा है छः सौ चौंतीस रुपये का, आज इसमें बढ़त देखी गई है। और इसमें जो बिजनेस वाइज मार्केट शेयर देखते हैं, मान लीजिए इनके जो प्रोडक्ट्स हैं थर्टी परसेंट टाटा सॉल्ट है, टाटा नमक तो आपको पता ही कितना फेमस ब्रांड है इंडिया में, twenty one percent black tea, twenty percent जो है टी मार्केट शेयर है ना टाटा टी, और ट्वेंटी नाइन परसेंट करीब tea market share in Canada. Location wise breakup में अगर हम देखें, रेवेन्यू मिक्स में अगर हम देखते हैं तो इनके प्रोडक्ट्स वाइज तो यहाँ पे देखते हैं सिक्सटी फोर परसेंट इंडिया में है, यूके में ट्वेल्व परसेंट से इनको आमद होती है, यूएसए से जो है सेवनटीन परसेंट की, और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड जो और बाकी कंट्रीज है मिडिल ईस्ट वगैरह और जो भी हैं वहाँ से सेवन परसेंट का आता है। दो हज़ार सत्रह अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस और दो हज़ार उन्नीस बीस में अगर हम देखें तो दो हज़ार सत्रह अट्ठारह में मामूली से रेवेन्यू में बढ़त थी और प्रॉफिट में करीब साढ़े सत्ताईस परसेंट के आसपास की बढ़त थी।
और यदि हम देखें 2018 और 19 में तो रेवेन्यू में अगेन यहाँ पे साढ़े छः परसेंट की बढ़त थी, लेकिन प्रॉफिट में 17 परसेंट ज़्यादा की जो है लॉस हो रहा है। और फाइनेंशियल ईयर 2020 में अगर हम देखते हैं तो रेवेन्यू में यहाँ पे 37 परसेंट ज़्यादा की जंप है और प्रॉफिट में करीब साढ़े बारह परसेंट के आसपास की जो है ग्रोथ देखी गई है। मान लीजिए क्वार्टर दर क्वार्टर अगर हम देखें तो जो पिछले क्वार्टर में थी इनकी टोटल रेवेन्यू था 2800 करोड़ के आसपास, जो कि बढ़ के हो गया तीन हज़ार नवासी करोड़। और जो हम नेट इनकम देखते हैं पिछले क्वार्टर में था 218 करोड़, हालांकि जो है इस बार के क्वार्टर में 217 करोड़ या 218 करोड़ करीब करीब बराबर ही आया है। अगर हम रिटर्न वाइज देखते हैं तो करीब जिन्होंने एक वर्ष पूर्व इसमें पैसे लगाए होंगे उनको 84 परसेंट के आसपास का लाभ हो रहा है, परंतु जिन्होंने जब भयानक गिरावट आई थी उस समय अगर किसी ने निवेश किया होगा तो उनको काफ़ी ज़बरदस्त जो है मुनाफा हो रहा है, क्योंकि लो बनाया था 213 का और हाई बना चुका है छः सौ चौवन का। तो डिपेंड करता है कि कौन किस समय पे इसमें ख़रीदारी किसने किया होगा। पाँच वर्षों का अगर हम चार्ट देखते हैं तो पाँच वर्षों में काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, करीब चार सौ अड़सठ परसेंट के रिटर्न्स हैं, जो कि एक बेहतरीन है किसी एफएमसीजी कंपनी के लिए। तो टाटा कंज्यूमर के बारे में मुझे बताने की बहुत आवश्यकता नहीं, क्योंकि मान लीजिए कुछ चीज़ें, कुछ पैरामीटर्स अगर हम ध्यान दें, पहली चीज़ तो प्रमोटर वाइज एक बहुत ही बड़ा जो है टाटा ग्रुप है जिसकी सब्सिडरी है ये। प्रोडक्ट वाइज एक बहुत ही बड़ा नाम है, इनके कुछ प्रोडक्ट्स मान लीजिए चाय, कॉफ़ी, ये सारे जो प्रोडक्ट्स हैं दुनिया में बिकते हैं, चाहे यूके हो चाहे यूएसए हो। और इंडिया में ज़बरदस्त इसका टाटा सॉल्ट तो बहुत ही बिकता है। टाटा संपन्न जो इनका अपना नया सेगमेंट है एफएमसीजी का कारोबार है वो बहुत ज़बरदस्त चलने वाला है। फ्यूचर को अगर हम देखते हुए इस कंपनी के एफएमसीजी को जिस प्रकार से बिग बास्केट के कुछ टाई अप करना चाह रही है, स्टारबक्स के साथ इनका टाई अप है, और जिस प्रकार के इनके प्रोडक्ट्स मान लीजिए हिमालय हो गया, ग्लूको एनर्जी हो गया, बहुत सारे ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं। तो आने वाले समय में और जो जिस प्रकार से इस कंपनी को जो वरीयता दी जा रही है कि निफ्टी फिफ्टी में जाने वाला है, तो इस कंपनी के लिए बहुत ही लाभ होगा और इसके निवेशकों के लिए साथ ही साथ लाभ होगा। लेकिन लंबा पॉइंट ऑफ व्यू रखें, क्योंकि किसी कंपनी में अगर आप निवेश करने जा रहे हैं, मान लीजिए टाटा जैसी कंपनी है, टाटा जैसा ग्रुप है, तो उसमें आप लंबी अवधि के लिए ही सोचें ताकि आपको अच्छा खासा मुनाफा मिल सके। जैसा कि आपने देखा पास्ट के पाँच वर्ष थे तो हो सकता है बीच में काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे स्टॉक था, परंतु एक लंबी अवधि में अगर आप देखेंगे तो करीब आपका पैसा पाँच गुना कर दिया है। तो आने वाले समय में अगर जिस प्रकार से एफएमसीजी कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, उसी तरीके से जो लोग इसमें निवेशित हैं उनको काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। तो कभी भी किसी कंपनी में एक साथ बहुत पैसा ना डालें। ऐसी कंपनियों में अच्छी कंपनियां हैं तो धीरे-धीरे आप अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई एफएमसीजी की कंपनी नहीं है तो ही आप कंसीडर करें, क्योंकि बहुत सारे किसी एक सेक्टर की कंपनियां भी भर लेना समझदारी नहीं है। कि पैसा क्या हो जाता है कई जगह टुकड़ों में बढ़ जाता है तो उसका एक साथ लाभ नहीं मिल पाता। तो इस तरीके से अनेक प्रकार के अपने पोर्टफोलियो में रखें। मान लीजिए केमिकल की इंडस्ट्री हो गई, मान लीजिए बैंकिंग हो गया, मान लीजिए एनबीएफसी हो गई, इस तरीके से एफएमसीजी हो गई, ऑटो सेक्टर हो गया। इस तरीके से आप अलग-अलग कंपनियों का जो है अलग-अलग सेक्टर का पोर्टफोलियो क्रिएट करें। तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड का भविष्य उज्जवल है। कभी गिरावट मिले तो और भी अच्छा मौका हो सकता है कि इस कंपनी में ख़रीदारी का अच्छा खासा मौका हो। नज़र बनाए रखिए। आपके सुझावों का स्वागत रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।